श्री नाज्जी गुरुजी को अलगादेश, माभगवती को अलगादेश, रांची वाले भहिरब बाबा को अलगादेश, श्री आप सभी को आदेश आदेश, छाया पुरुष साधना, छाया पुरुष क्या होता है, शाडो, अपने छाया को एक रूप दे करके और फिर उस से काम लेना, इस साधना और इस सिद्धी को छाया पुरुष साधना कहते हैं, तो आप में और आपके छाया पुरुष में क्या अंतर होता है, बिल्कुल वही अंतर होता है, जो आप में और एक आत्मा में, या आप में और एक किसी दूसरे पराजीव में होता है, और वो यह है कि यह चाया पुरुष किसी भी तरीके के सेंसेज में नहीं बनदा है, मतलब यह आप ही का extension है, लेकिन यह limitless है, यह किसी body के limit में नहीं बनदा है, ना इसको छूने की जरौत है, किसी चीज को समझने के लिए, ना इसको देखने की जरौत है, ना इसको सुनने की जरौत है, ठीक है, इसका किसी भी चीज को परसीव करने का जो capacity होता है, वो अनंत होता है, इसी लिए हम छाया पुरुष साधना करता है, सीधे आकाशिक लाइबरेरी से यह आपको जो है, जो भी आपको जानकारी चाहिए, भूत भवश वरतमान या किसी के बारे में, तो वो यह आपको लाकर दे सकता है, इसलामिक तंत्र में एक साधना है हमजाद साधना, हमजाद साधना उसको सही सही कर बोला जाए तो हमजाद साधना, तो वो हमजाद साधना बहुत लोग करते हैं यह सोचकर कि कि वही चाया पुरुष साधना है, लेकिन ऐसा नहीं है, हमजाद साधना का जो basic rule है, वो यह है कि आप अपने प्रतिविम्ब को आईने में देखकर करके उस साथना को करते हैं प्रतिविम्ब और छाया में अंतर होता है हमजाद जो उर्दू शब्द है फार्शी शब्द है इसका मतलब होता है कि अपनी ही जाती का तो हमजाद हुआ तो जो आपकी जाती का हो, मतलब इस dimension से नहीं, उस dimension से, किसी और dimension से, उसको जब आप सिद्ध करते हैं, और उसको जब आप इधर बुला लेते हैं, अपने dimension में, तो फिर वो हमजाद होता है, वो देखने में आपकी तरह लगता है, लेकिन वो आप नहीं होते हैं, आपका उस नहीं है लेकिन छाया पुरुष आपका ही manifestation है और आपका ही एक अंग होता है छाया पुरुष की साधना सर्फ सानातन हिंदु धर्म में हैं सानातर और हिंदु इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बहुत लोग सानातन धर्म से वाकिफ नहीं रखते या फिर वो उनको समझ में नह साधनाएं हैं ऐसे दोनों में दोनों जो साधनाएं अवाम और दक्चिन दोनों साधनाएं में बली या कारण का प्रावधान नहीं है लेकिन फिर भी दोनों में जो मंत्र है वो अलग है और दोनों में जो विधान है वो अलग है सात्विक भाव से जब आप इसकी साधना क करता है तो गायत्री तंत्र में छाया पुरुष साधना होता है गायत्री मंत्र के प्रेवोग से ही छाया पुरुष के सिद्धी की जा सकती है आज जो मैं आपको साधना बताऊंगा वह वाममार्ग से छाया पुरुष साधना की है ठीक है तो वाममार्ग में देखो अब वाम किताब astrology की किताब है लाल किताब में सर्फ जोतिष्ट का वर्नन है ठीक है जो तंत्र है और जो टोटके हैं वो काले किताब में आता है ठीक है काले किताब क्या ये साधना है जिसको छाया पुरुष साधना कहता है इसको करना कैसे है इसका एक लाइन का साबर मंत्र है इसको सि दिकर सकते हैं, सबसे पहले इस साधना को ऐसे कमरे में करना चाहिए, जहां किसी भी और का प्रवेशनिसे दो, दूसरा, ये कमरा चाहे तो बिलकुल नया बना हुआ हो, या इसका पेंट पोचाड़ा फिर से पूरा किया गया हो, मतलब इस तरका सुध होना चाहिए, और जिस प्यूर फॉर्म इस साधना में दोगे, उतना ही प्यूर आपका छाया-पुरुश होगा, तो आपको करना क्या है, कि आप एक साफ सुत्रे कमरे में चाहे तो नया जान पेंट पोचाड़ा किया हुआ, ऐसा एक कमरे में, जा करके, साफ सुत्रे कपड़ा पहन करके, बैठ आप नौर्थ की तरफ देखेंगे, ठीक है, जिदर कैलाश है, उस तरफ देख करके इसकी साधना होगी, घी का एक दीपक लेंगे, और उसको ऐसे स्थान पर रखेंगे, मतलब सामने की तरफ नहीं रखना है, ऐसे तरफ आपना रखना है, तो दाएं रखें, बाएं रखें लेकिन उसकी पोजिशनिंग ऐसे होनी चाहिए, कि आपको आपका छाया दिखना चाहिए, और उस छाया को देख करके, आप डेली मंत्र है, अगम निगम की खबर लगाए, सोहम पार ब्रह्म को नमस्कार, ठीक है, आगम निगम की खबर लगाए, सोहम पार ब्रह्म को नमस् देखो इसका हर रात आपको धाई हजार जाप करना है 40 दिनों तक शुरुवात में आपको कुछ-कुछ आभास होगा आप जादे conscious अपने आपको समझ पाऊगे कुछ भी आहट वाट आपको समझ में आने लगेगी साथ दिन अगर सही सही आप इस साधना को कर लोगे तो आपको एक छोटा सा छाया पुरुष दिखेगा ठीक है आप continue करना 21 दिन में एक पून रूप का छाया पुरुष आपको दिखेगा ठ आप से पूछेगा कि तुमको चाहिए क्या उस समय घजाना वजाना मत मांगना बहुत ज्यान मत मांगना क्योंकि उसमें यह सक्षम नहीं है सीधे बोलना कि तुम्हें जब और जिस कारण से मैं बुलाओं तुम मेरे पास आ जाना है तो चाया पुरुष से आप क्या काम ल कराना हो तो वह चाया पुरुष से कर सकते किसी की जासुसी कराणी हो चाया पुरुष की साधना के बाद एक चीज के लिए सतर्क रहएगा कि छाया पुरुष को जब भी आप कहीं भैजियेगा तो कभी किसी अच्छे तांत्री के अगण के पास मत भीजेगा क्यूंकि छाया पुरुष को कैद करने का विधान है और अगर आप पढ़ गए चक्कर में तो आपके छाया पुरुष को कैद कर लिया जाएगा और उसके माध्यम से आप पे हर तरफ से बंदेश लग जाएगी तो यह काली कीताब की पहली साधना गाइतरी तंत्र के हिसाब से भी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे छाया पुरुष की साधना की जाती है बेसिक साधना बंदन बंदन मंत्र भहरव मंत्रागर सीखना है भहरव जी का पूजा कैसे करे यह सारे विध्याइन सीखनी है तो मेरा एक paid whatsapp group है उसमें आप जूड़ सकते हैं इसके अलावा अगर भूत ब्रेतों में इंट्रेस्ट है तो a handbook for paranormal investigator मेरी किताब है वो आप खरीच सकते हैं online भी मिल जाएगा bookstores में मिलता है जिसको मुझसे appointment लेना है मेरा website है www.agortantras.xyz उसमें आप मुझसे appointment ले सकते हैं डारेक्ट बात करने के लिए आप लोग call me for app डाउनलोड करिए उसमें रूत रनाज सर्च कीजिए और फिर आप मुझे डारेक्ट कॉल कर सकते हैं इसके अलावा मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकोन दबा दीए आज के लिए तहीं आप सब्सक्राइब को आदेश आदेश अलाख आदेश